नमस्कार दोस्तों, आपका अपने चैनल E-philosophy ethics में स्वागत है। आज हम निबंध किस तरह से लिखें इस पर चर्चा करेंगे और हमारे निबंध का विषय है मानव जीवन में नैतिकता का महत्व। मानव जीवन में नैतिकता का महत्व। मानव जीवन में नैतिकता का महत्व क्या है, इसे समझने से पहले हमें नैतिकता क्या है इसे समझना अत्यंत आवश्यक है। नैतिकता समाज के कल्याण और वहां रहने वाले लोगों की समग्र भलाई के लिए निर्धारित मापदंड है। यह मानवीय आचरणों का उचित, अनुचित, गुण, दोष, शुभ, अशुभ इत्यादि मानकों के रूप में मूल्यांकन करती है। नैतिकता का नाम लेते ही मैकाइवर महोदय का कथन हमारे मस्तिष्क में आ जाता है। उनका कथन है कि नैतिकता का तात्पर्य नियमों की उस व्यवस्था से है जिसके द्वारा व्यक्ति का अंतःकरण अच्छे और बुरे बुरे का बोध प्राप्त करता है। नैतिकता का संबंध समाज से है। हमारा समाज जिसे उचित मानता है वही नैतिक है। प्रत्येक व्यक्ति को नैतिक होना चाहिए। नैतिक होने का तात्पर्य यह है कि उसे अपने कर्तव्यों का पूर्ण रूपेण पालन करना चाहिए। नैतिकता हेतु व्यक्ति के व्यक्तित्व में मूल्यों का विशेष महत्व है। मूल्य किसी क्रिया के महत्व को दर्शाता है, साथ ही साथ इसका लक्ष्य भी यह निर्धारित करना होता है कि कौन सा कि कौन सा कार्य श्रेष्ठ है और कौन करने हेतु कौन से तरीके से श्रेष्ठ है। नैतिक मूल्य समाज में रहने वाले व्यक्तियों के चरित्र एवं व्यक्तित्व के निर्माण में मदद करता है। आज हम यह समझ पाए कि हमें बचपन में नैतिक उक्तियां अर्थात जो सुभाषतान थी हमें सुभाषतान, भारत के महान व्यक्तित्व व नैतिक कहानियां क्यों पढ़ाई जाती थी। इन सबसे हमें सच्चाई, ईमानदारी, निष्ठा, अखंडता, दृढ़ संकल्प व दूसरे का सम्मान करने की सीख मिलती है। हमारे जी, हमारा जीवन सदैव ही नैतिक कार्यों के लिए तत्पर होना चाहिए, अर्थात हमारे व्यक्तित्व का विकास होना चाहिए। मानसिक रूप से दृढ़ व परिपक्व व्यक्ति ही हमारे समाज को सभ्य बनाने में मददगार साबित होते हैं। नैतिकता में समाज, धर्म व संस्कृति इत्यादि तत्वों की बात की जाती है। नैतिकता एक के लिए न होकर अपितु बहुजन हिताय के लिए है। इसे हम एक उदाहरण से बताने का प्रयास कर रहे हैं कि यदि कोई पुलिस अपराध करता है, यहाँ पे पुलिस के अपराध करने के, पुलिस एक समाज में सद्गुणों के लिए पहचाना जाता है, अगर वह अपराध करता है इस सेंस में है, अगर ए, कोई एक पुलिस अपराध करता है तो वह समाज अर्थात पुलिस विभाग में अनैतिक होगा। दूसरे शब्दों में कहें तो ऐसे कर्म जो हमारे समाज में स्वीकार्य न हो उन्हें अनैतिक तथा ऐसे कार्य जो हमारे समाज में स्वीकार्य हों उन्हें नैतिक कहा जाता है। जैसे सड़क पर चलते समय कोई व्यक्ति तेज धूप की रोशनी या दुर्घटना के कारण गिर जाए तो हमारी नैतिकता यही होनी चाहिए कि हम उसे उठाएँ और उसे प्राथमिक चिकित्सा मुहैया कराएँ या यथासंभव तो प्रयास ही अवश्य ही करें। इस प्रकार से हमें स्वयं को नैतिक आदर्शों अर्थात नैतिकता से जोड़कर रखना चाहिए। व्यक्तित्व से युक्त, विवेकपूर्ण व आत्मनियंत्रित मनुष्य ही नैतिक हो सकता है, अन्य व्यक्ति नहीं। किसी मनुष्य के जीवन शैली व कार्यों के आधार से ही हम उस मनुष्य को नैतिक या अनैतिक होने का निर्धारण करते हैं। व्यक्ति के जीवन में नैतिकता का महत्वपूर्ण स्थान है। यहाँ हमें काल्डरवुड महोदय का एक कथन याद आ रहा है कि व्यक्तित्व ही नैतिकता का आधार है। व्यक्तित्व के साथ ही साथ उस मनुष्य को उचित एवं अनुचित का निर्णय लेना भी आना चाहिए। इसी से ही वह विवेकवान कहलाता है और उसे किसी भी परिस्थिति में कभी भी निर्णय लेने या करने में कोई समस्या नहीं होगी। नैतिकता मानव का वह गुण है जो उसके सद्गुणों को प्रदर्शित करता है। शायद यही कारण है कि रिपब्लिक का लेखक प्लेटो दार्शनिक राजा का सिद्धांत अपने दर्शन में प्रतिपादित करता है। उसके अनुसार यदि राजा दार्शनिक होगा तो वह शिक्षित होने के साथ साथ समाज के प्रत्येक वर्ग, चाहे वह ऊंच हो या नीच हो, अमीर हो या गरीब हो, दास हो या पूंजीपति हो, के साथ घुला मिला रहेगा। अर्थात अपनी प्रजा के दुख दर्द में को अवश्य ही समझेगा। महात्मा मोहनदास करमचंद गांधी जी ने भी व्यक्ति के नैतिक होने की बात कही है। उन्होंने सदैव ही लोगों को सत्य का पालन करने को कहा। साथ ही उन्होंने लोगों से हिंसा न करने की अपील की, अर्थात अहिंसा का पालन करने की अपील की। हिंसा न करने के लिए और अहिंसा का पालन करने के लिए अपील की। सत्यवादिता से भी व्यक्ति अपनी नैतिकता व श्रेष्ठता को कायम रख सकता है। मोहनदास करमचंद गांधी जी ने अपने प्रमुख औजारों सत्य एवं अहिंसा के कारण ही आज हमारे समाज में बच्चे बच्चे की जुबान पर रटे हैं। हमारे बीच सामाजिक रूप से प्रतिष्ठित व नैतिक हैं, वह हमारे आदर्श भी हैं।
हमें अपने परिवेश में बहुत सी समस्याएं दिखाई पड़ती हैं, परंतु कभी-कभी कुछ लोग उन समस्याओं को व्यर्थ समझकर टाल देते हैं, तो हम उन्हीं लोगों को अनैतिक पुरुष की संज्ञा देते हैं। परंतु उसी समाज में कुछ ऐसे भी पुरुष हैं जो अपनी समस्याओं को भुलाकर ऊंच नीच, अमीर गरीब जैसे भेदभाव को समाप्त कर स्वयं को दूसरे के लिए समर्पित कर देते हैं। अर्थात वे हमारी पुरातन संस्कृति परोपकाराय इदम शरीरम पर आस्था रखते हैं। नैतिकता हमारे अंतःकरण की आवाज है। मनुष्य को कोई कार्य करते समय अपनी अंतरात्मा से उसके उचित या अनुचित के बारे में अवश्य ही पूछ लेना चाहिए, लेकिन ऐसा करते समय उसका मन एकदम से चिंतन मुक्त अर्थात शांत होना चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि जब मनुष्य शांति से अपनी अंतरात्मा से आवाज करता है तो उसे सदैव ही नैतिक कर्म करने का भाव मन में आता है, लेकिन ऐसा करते समय उसका मन बिल्कुल विशुद्ध होना चाहिए। यदि कुछ उदाहरणों से नैतिकता का अध्ययन करें तो हमें कभी भी चोरी नहीं करना चाहिए, हिंसात्मक कार्य नहीं करना चाहिए, किसी की हत्या नहीं करना चाहिए, सदैव दूसरे की सेवा के लिए तत्पर होना चाहिए, वह कभी भी किसी को पीड़ा नहीं पहुंचाना चाहिए आदि। यदि इन उदाहरणों को अपने अंदर समाहित कर तथा समाज में फैलाकर हम नैतिकता जैसे श्रेष्ठ शब्द को सार्थक आयाम दे सकते हैं। व्यक्ति यदि अपने कर्तव्यों का पालन समाज के अनुरूप करता है तो वह मनुष्य निश्चित रूप से मानवतावादी व सामाजिक होगा। समाज में रहने वाले मानव के व्यक्तित्व का सर्वांगीण रूप से उचित विकास को ही हम नैतिकता का स्थान देते हैं। संभवतः यही कारण है कि जब हम छोटे थे तो नैतिक शिक्षा या भारत के महान व्यक्तित्व जैसे विषय भी पढ़ाए जाते थे। इसके अध्ययन से हमारे नैतिक विकास के साथ साथ हमें समाज के साथ कैसा बर्ताव करना है, हमें समाज को क्या कर देना है व उसे भविष्य में किस अवस्था पर लाकर खड़ा करना है, इस तरह की शिक्षा देते हैं। इस प्रकार हम निष्कर्षता यही कहेंगे कि यदि समाज पर नैतिक नैतिकता का आवरण चढ़ा दिया जाए तो हमारा समाज एक सभ्य एवं सुशिक्षित हमारा समाज एक सभ्य एवं सुशिक्षित समाज के रूप में प्रदर्शित होगा और लोगों के मन में व्यक्ति से का व्यक्ति से भय अवश्य ही समाप्त हो जाएगा और वे मिलजुल कर आपस में प्रेम पूर्वक व परस्पर सौहार्द के साथ निवास करेंगे। धन्यवाद दोस्तों, Alok Pandey के साथ आपका स्वागत है।